Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ ten tips to tackle negative marking in JEE and NEET और अदर एग्ज़ाम्स। ठीक है, देखिए, जब हम एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं तो उस समय हमारी दो ही कंडीशन रहती है क्वेश्चंस को देख के, या तो हम बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं या फिर हम देख के नर्वस हो जाते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस हम कब होते हैं? जब हमें लगता है अरे ये तो क्वेश्चन हमको आता है, और उस एक क्वेश्चन की वजह से हम पूरा पेपर भी बिगाड़ देते हैं ओवर कॉन्फिडेंस से भी। ठीक है, और नर्वस होके भी हम ऐसा करते हैं कि अगर एक क्वेश्चन हमसे नहीं बनता तो हम ये मान लेते हैं कि पूरा पेपर ही हमसे नहीं बनने वाला है। और इस वजह से क्या होता है कि जब आगे क्वेश्चन आने वा-, आ रहा रहता है तो हम इस डाउटफुल में रहते हैं कि हम टिक करें, हम छोड़ें, हमसे बनेगा नहीं बनेगा। सब, सबके साथ ऐसा होता है जब वो लाइफ में कोई ना कोई एग्ज़ाम देते हैं तो। इसलिए मेरी इन दस tips को ध्यान से सुने। पहली चीज़ तो जब हम एग्ज़ामिनेशन हॉल में जा रहे हों तो हमारे, हमारी उस समय सिचुएशन जो भी रहे हमें उसे एक साइड में रखना है और बस एग्ज़ामिनेशन हॉल में जब हम एग्ज़ाम देने बैठेंगे और जब हमारे सामने कोई क्वेश्चन डिस्प्ले होगा तो हमें ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस होने से पेपर बिगड़ भी सकता है और अच्छा भी बन सकता है, लेकिन चांसेस बिगड़ने के ज़्यादा रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो ओवर कॉन्फिडेंस है वो आपके अंदर इतनी ज़्यादा एनर्जी क्रिएट करेगा कि आप आगे क्वेश्चंस पे ठीक से फोकस नहीं कर पाएंगे। इसीलिए कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। सेकेंड पॉइंट, नर्वस। कुछ क्वेश्चंस को देख के हम नर्वस हो जाते हैं। नर्वस हम कब होते हैं? जब हमें लगता है ये क्वेश्चंस तो हमसे बन ही नहीं रहा है, किस टॉपिक से आया ये क्वेश्चन, आउट ऑफ सिलेबस है, ऐसा लोग बोलते हैं और आप में से भी सभी ने ये कहा होगा। लेकिन कभी भी किसी क्वेश्चंस को देख के नर्वस नहीं होना है। क्यों नर्वस नहीं होना है? क्योंकि वो हो सकता है क्वेश्चन जो है वो डिफ़िकल्ट है आपके लिए, क्योंकि आपने वो टॉपिक ठीक से नहीं पढ़ा है। नर्वस, नर्वसनेस से आपका पूरा पेपर बिगड़ सकता है। इसीलिए किसी भी क्वेश्चन को देख के नर्वस नहीं होना है। ठीक है। Third point, be present there. ये मैंने क्यों लिखा है बी प्रेजेंट देयर? ये मेरा थर्ड पॉइंट क्यों है? इसलिए क्योंकि जब हम एग्ज़ाम देने जाते हैं तो जनरली हमारे दिमाग में कुछ चीज़ें चलती रहती है और हम एग्ज़ाम हॉल में बैठ के भी वहाँ पर नहीं होते, हम कहीं और ही होते हैं। तो इसीलिए हमें ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि हम एग्ज़ामिनेशन में हॉल में बैठे तो वहीं पर ही रहें और अपना जो माइंड है, माइंड हमारा वहीं रहना चाहिए।
अपने माइंड में जो भी बातें आ रही है उसे अवॉइड करके सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन में ध्यान देना है। क्योंकि जब हम एग्जामिनेशन में हॉल में बैठ के अगर क्वेश्चन सामने खुला है और हमारा माइंड कहीं और है तो हम क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे या फिर क्वेश्चन आता हुआ भी गलत बनेगा, हम ऑप्शन ही गलत लगा के आ जाएंगे। इसीलिए अपना माइंड, आप तो वहाँ रहेंगे लेकिन मेन चीज़ आपका माइंड है जो वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में होना चाहिए। फोर्थ पॉइंट, जब कोई क्वेश्चन पे डाउट हो तो उसे छोड़ देना चाहिए। ये नहीं कि आपको बनाना ही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब ये मैंने लिखा है, ये सबसे ज़रूरी पॉइंट है, डोंट अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस। क्योंकि जब हम स्कूल से पढ़ाई कर, स्कूल में पढ़ाई करके आए होते हैं या कॉलेज में पढ़ाई करके आए होते हैं तो हमारे में दिमाग में एक मेंटलिटी सी बैठी होती है कि हमको सारा क्वेश्चन बना के आना है। लेकिन कॉम्पिटिटिव exam में या एंट्रेंस exam में, किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर exam में ऐसा नहीं होता। स्मार्ट वर्क और जिसका एग्ज़ाम क्वालिफाई होता है वो सिर्फ वही होते हैं जो पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके नहीं आते। इसके पीछे भी वजह ये होती है कि अगर आप पूरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएंगे तो आपकी negative marking जो है वो ज़्यादा हो जाएगी और आपके जो स्कोर है वो कम आएंगे। क्योंकि कोई भी पर्टिकुलर स्टूडेंट हर चीज़ में परफेक्ट हो ज़रूरी नहीं है। इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि कभी भी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके नहीं आनी चाहिए। इस दिमाग, इस पॉइंट को अपने दिमाग में रख लीजिए। जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो पूरा पेपर बन भी रहा हो तो भी नहीं बनाना है, और वैसे भी बनेगा भी नहीं, क्योंकि पेपर ऐसा आता है, जो पेपर सेट करने वाला होता है वो हर एग्ज़ाम के पेपर को इस तरीके से सेट करता है कि एक एवरेज बच्चा भी बनाए और एक होशियार बच्चा भी बनाए और एक वीक बच्चा भी बनाए। इसलिए कभी भी पूरा पेपर अटेम्प्ट करके नहीं आना चाहिए, पूरा क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करना चाहिए। सेकेंड पॉइंट, ये मेरा पॉइंट है। उसके बाद कि हमें एग्ज़ाम हॉल में कोई भी एग्ज़ाम क्वेश्चन को गैस नहीं करना चाहिए, मतलब कि तुक्का नहीं मारना चाहिए, ठीक है। क्योंकि हमारी मेंटलिटी में ये भी चीज़ें बैठी होती कि भाई नहीं आ रहा है तो तुक्का मार देते। जनरली शायद कैटेगरी वाइज वाले लोग ऐसा करते हैं कि हम तुक्का मार देते, लेकिन तुक्का नहीं मारना है, क्योंकि ये बात ध्यान रखिए, जे डबल ई हो या नीट का एग्ज़ाम हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें negative marking है और negative marking वो मार्क्स तो लेके जाएगी ही जो रॉन्ग हो रहा है, साथ में जो राइट हो रहा है उसका मार्क्स भी लेके जाएगी। जैसे कि आप लोग के जे डबल ई में चार मार्क्स के होते हैं एक एक क्वेश्चन, तो एक गलत मतलब चार मार्क्स तो गया, साथ में एक नंबर और भी गया। और ये आप लोग नहीं जानते होंगे अभी, लेकिन एक पॉइंट टू फाइव मार्क्स से भी बहुत लोगों के जो रैंक है उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस आता है। इसीलिए कोई भी एग्ज़ाम में कभी भी गैस तो करना ही नहीं चाहिए किसी भी क्वेश्चन को।
अब अब हमेशा एक ये भी पॉइंट है, राउंड टू टेक्निक यूज़ करना चाहिए। अब राउंड टू टेक्निक क्या होती है? देखो, एग्ज़ाम तो ऑनलाइन भी होता है और ऑफलाइन भी होता है। अगर online exam हो रहा है तो राउंड टू टेक्निक का मतलब ये होता है कि आपका जो एग्ज़ाम है, सपोज़ करिए थ्री घंटे, तीन घंटे का है, और उसमें से आपने एक फ़िक्स टाइम करके रखा है कि मैं ढाई घंटे में पूरा पेपर कर लूँगा या कर लूँगी, उसके बाद जो आधे घंटे बचेंगे उसमें जो मेरे डाउटफुल क्वेश्चन है मैं उसको करूँगी। ऑफलाइन पेपर में तो एक इजी है कि आप उसे सर्कल लगा देंगे या कुछ मार्क कर देंगे, फिर आप आके देख लेंगे कि आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है राउंड टू में। लेकिन जो ऑनलाइन पेपर होता है उसमें ऐसा तो हम नहीं कर सकते कि वो तो कंप्यूटर में रहता है ना, लेकिन मैंने बताया था जब आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट हो तो राउंड टू टेक्निक मतलब उसे फिर से अटेम्प्ट करना, आधे घंटे का टाइम ऐसा होना चाहिए। तो online exam में आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को मार्क फॉर रिव्यू करके रखना है। मार्क फॉर रिव्यू करके रखेंगे तो आपको मैंने बताया होगा कि उसमें वो अलग सा बटन का कलर बन जाता है उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का, तो उससे आपको पता चल जाता है online exam में कि कौन से क्वेश्चन को आपको फिर से आके देखना है। तो राउंड टू क्वेश्चन, राउंड टू टेक्निक यही कहता है, जब आप किसी, किसी टॉपिक को वो क्वेश्चन में आया हुआ है और अगर आपको वो आपने बहुत अच्छे से पढ़ा, वो क्वेश्चन फिर भी नहीं आ रहा हो, तो आप उसे मार्क फॉर रिव्यू करें और जो आपके आधे घंटे बचेंगे तो आप उसे उस समय आके अटेम्प्ट ज़रूर करें। अब previous year questions paper, previous year question paper का मतलब ये है कि मैंने क्यों बताया आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये हमें बताता है कि हमारे जो आने वाला एग्ज़ाम है उसमें हमारे, हमारा पैटर्न क्या होगा, हमें माइंडसेट हमारा बैठाता है वो प्रीवियस ईयर पेपर्स कि हमें इस टाइप के क्वेश्चन करने, क्योंकि हम क्लास ट्वेल्थ तक थ्योरी थ्योरी पढ़े होते हैं, हमारे, हमको M C Q multiple choice question करने की आदत नहीं होती है। इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब आप करेंगे तो आपके हैबिट में आएगा और उससे आपको पता रहेगा कि आपका क्वेश्चन का पैटर्न या लेवल कैसे आने वाला है, जिससे कि आप negative marking से भी बच सकते हैं। अब, अब देखिए, जब हम फिज़िक्स केमिस्ट्री का क्वेश्चन करते हैं JEE/NEET में या मैथमेटिक्स का या किसी और एग्ज़ाम में जो कैलकुलेशन पार्ट वाला रहता है, तो उसमें हम क्या करते हैं, कभी-कभी हमारा माइंड कहीं और रहता है तो हम जो कैलकुलेशन किए होते हैं उसमें हमारी गलती हो जाती है, तो यही इससे भी हमारे मार्क्स जो हैं वो गलत हो जाते हैं, मतलब हमारा वो क्वेश्चन गलत हो जाता है और मार्क्स जो है वो negative marking में काउंट हो जाती है। तो इसीलिए कैलकुलेशन पे ध्यान ज़रूर देना चाहिए। जब आप कैलकुलेट कर चुके हो, जब फाइनल आंसर मार्क करने वाले हो, तो अपना कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना चाहिए।
अब सबसे लास्ट पॉइंट आता है ओ एम आर शीट कर फील करने टाइम में। देखिए, ऑनलाइन में तो ऐसा होता है कि ऑप्शन ऐसा है ही नहीं कि आप ओ एम आर शीट जैसा कुछ आपने वहीं पर क्वेश्चन बनाया और आपको वहीं पे ही आंसर एट द मोमेंट पे लगाना है। लेकिन जब ओ एम आर शीट मिलती है तो मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को ये करते हुए देखा है कि वो पहले अपने क्वेश्चन पेपर में उसका आंसर टिक कर लेते और फिर लास्ट में क्या करते, जब लास्ट के पाँच दस मिनट बचे होते हैं तो बबल करते बैठे रहते पेंसिल से। इससे क्या होता है पता है कि आ, आप लोग या तो वो जो क्वेश्चन होगा उसके गलत बबल कर देंगे या फिर से हाफ बबल करके छोड़ देंगे। हाफ बबल किया या फिर आधा बाहर किया तो समझ लो तो माइनस मार्किंग गया आपका। आपका आपने सया, सही क्वेश्चन भी बनाया होगा तो भी वो माइनस मार्किंग में ही जाएगा, क्योंकि वो जो चेक कर रहा है उसको खुद ही नहीं पता। और वैसे तो आजकल ओ एम आर जो है वो कंप्यूटर चेक करता है, लेकिन कंप्यूटर भी इस चीज़ को आइडेंटिफाई नहीं कर सकता कि उसे आप, आपने कौन सा आंसर टिक किया है, बी किया है कि सी किया है। इसीलिए ध्यान रखें, स्पेशली जब ऑफलाइन exam होता है तो, कि मेरे अकॉर्डिंग तो कि आप जब एग्ज़ाम में बैठे हैं और आप जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और आपको पूरा कॉन्फिडेंट है कि मैंने ये क्वेश्चन को सही बनाया है तो उस टाइम में ही बबल कर लीजिए। लास्ट में आके मुझे नहीं मालूम लोग बबल क्यों करते हैं, क्योंकि लास्ट में आने के बाद जब वो बबल करने या ओ एम आर शीट फिल करने बैठते हैं तो उस समय टाइम इतना कम रहता है कि या तो आप जो क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर में टिक किए होंगे वो ओ एम आर शीट में नहीं कर पाएंगे, या तो फिर ओ एम आर शीट इतने हड़बड़ी में आप भरेंगे कि, कि उसके बबल्स जो हैं वो बाहर निकल जाएंगे या किसी और में टिक हो जाएगा। तो इसीलिए ये ध्यान रखें कि मेरे अकॉर्डिंग अगर ऑफलाइन exam हो रहा है तो जो आप क्वेश्चन उस समय बना रहे हैं उस समय ही उसे बबल कर लीजिए, लास्ट के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। ठीक है, ये ऑफलाइन के लिए। और online exam के लिए, online exam में तो ऑप्शन ही नहीं होता कि अगर आपको बाद में आके उसे चेक बॉक्स को क्लिक करना है। जो आंसर है चार ऑप्शन देते हैं उसमें उसी समय ही आपको टिक करना रहता है। अब बाद में आके उसको कर ही नहीं सकते, क्योंकि ऑफलाइन में तो ऐसा है कि वो सेकंड्स भी चलते रहते हैं और ऐसे जब zero zero dot zero zero हुआ मतलब आप चाहे कहीं पे भी हो क्वेश्चन आपका बंद हो जाएगा। ओ एम आर शीट में तो ऐसा भी रहता है कि अगर फर्स्ट बेंच से अगर ओ एम आर शीट लेते हुए आ रहे हैं तो लास्ट बेंच वाला बंदा उसको जो बचे होंगे उसको मार्क भी कर ले, लेकिन ऑनलाइन में ऐसा नहीं होता। ये है आप लोगों के negative marking से बचने के दस टिप्स, जो हो, मुझे भी शायद लगता है आप लोग को सबको पता होगा या नहीं भी पता होगा, लेकिन इसे फिर से एक बार ध्यान करना और अपने दिमाग में बैठा के रखना ज़रूरी है। इसीलिए मैंने आज आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाया है। तो आई होप आप लोग को मेरा ये वीडियो समझ में आया होगा। मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे YouTube channel online learning को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.